Hello everyone, welcome back to the another brand new video of on record. आज हमारे सामने वीडियो में है brezza। Brezza का ये LXI variant होने वाला है और जो नई वाली ब्रेजा आपको पता ही है कि यहाँ पे कोई भी L X I, V X I, Z X I की ब्रांडिंग आती नहीं है। बट एक चीज़ जो नई ऐड हो गई है ब्रेजा में है वो स्मार्ट हाइब्रिड। तो स्मार्ट हाइब्रिड टेक्नोलॉजी आ गई है इसके अंदर। फुल्ली हाइब्रिड तो नहीं है बट काम चलाओ आप बोल सकते हो। फुल्ली हाइब्रिड मारुति किसी भी गाड़ी में फ़िलहाल नहीं आ रही है। बट इसकी जो लुक्स है ना पीछे से, जिसके लिए बहुत ज़्यादा प्रेज करी जाती है, वो है ये रेंज रोवर लाइट्स। मतलब बहुत ही प्यारी लगती है and it really looks like Range Rover. पीछे से बिल्कुल रेंज रोवर, अगर मैं ब्रेजा हटा के पीछे रेंज रोवर लिखवा दूँ ना, कई लोग मॉडिफिकेशन कर भी रहे हैं, कई सारे यूट्यूबर्स हैं अभी जिनके पास ये गाड़ी है और वो ब्रेजा को रेंज रोवर में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो उनकी गाड़ी लिटरली रेंज रोवर जैसी लगती है। और अगर मैं इसकी लाइट वाइट जला दूँ तो बिल्कुल रेंज रोवर जैसी ये लगती है। मैं एक बार इसकी लाइट जलाकर आपको पीछे दिखाता हूँ। आप लोगों ने कई सारी वीडियो में देख ही लिया होगा, but yes it looks nice, तो इसको दिखाना बनता है। ये देखो यार, मारुति वालों ने काम तो करा है भाई ब्रेजा में, पूरी लुक ही चेंज कर डाली। जो इतने सालों से उनकी एक लुक आ रही थी उससे सब कहीं ना कहीं बोर भी हो चुके थे, तो ये ज़रूरी था, तो ये बहुत अच्छी लगती है। बाकी इसमें काफ़ी सारी मॉडिफिकेशंस हो रखी है, इसमें डुअल टोन वगैरह कहीं नहीं आता इस गाड़ी में। अगर मॉडिफिकेशन की वीडियो हो सके तो मैं ज़रूर लाऊंगा अपनी वीडियो पे, चैनल पे। अगर वो आपको वीडियो देखनी है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दो ताकि नई वीडियो आते ही आपको पता लग जाए। और बाकी ये तो आपके सनशेड वगैरह हैं, दिल्ली में वैसे धूप थोड़ी ज़्यादा पड़ती है तो लगवाने पड़ जाते हैं। बाकी ये आपको कंपनी से मिल जाते हैं। अब जो फेंडर से जो है इंडिकेटर्स हटाकर आपको मिरर्स पे दे दिए गए हैं, जो कि बहुत एक अच्छी चीज़ है। फेंडर्स पे ना बड़ी बेस मॉडल वाली फीलिंग आती है, इसमें कहीं से भी बेस मॉडल वाली फील आ नहीं रही। और कंपनी से अगर आप अलॉयज़ लगवा लो तो ये कहीं से भी आप देख के बता दो कि ये LXI या बेस वेरिएंट है। आप देखो इसमें प्रोजेक्टर लैम्प्स कंपनी से एलईडी वाले डलवा रखे हैं और ये फॉग लैम्प्स भी इसके अंदर नहीं आते, ये भी कंपनी के एक्सेसरीज का पार्ट है। अभी तक इस पर टेम्प्रेरी नंबर ही चल रहा है, ठीक है। तो नई गाड़ी है बिल्कुल ब्रांड न्यू। बाकी ये जो अलॉयज़ आपको दिख रहे हैं ये है मारुति के ही 17 इंचेस के अलॉय व्हील्स हैं जो कंपनी से ही डलवाए गए हैं। और मतलब इसमें टॉप मॉडल में 17 इंचेस आते हैं, कंपनी के साथ जो टायर आते हैं वो आते हैं 16 इंच के। तो इसी में अलॉयज़ आप डलवा सकते हो, आपके पास ऑप्शन होता है कंपनी से आप डलवा सकते हो। बाकी शार्क फिन एंटीना आपको कंपनी से यहाँ मिल जाता है, स्पॉइलर भी आपको कंपनी से ही यहाँ मिल जाता है, एक्सेसरीज का पार्ट नहीं है, ये गाड़ी के साथ ही आपको मिलता है। बाकी ये वाला पार्ट आपको पियानो फिनिश में मिलता है, बट ऊपर पूरी वाइट छत मिलेगी, वो आप चाहो तो चेंज करवा सकते हैं। यहाँ कोई भी कीलेस एंट्री का ऑप्शन नहीं है, ना ही ड्राइवर साइड पर कोई कीलेस एंट्री का ऑप्शन है। आपको दिखा देता हूँ, देखिए कीलेस एंट्री का कोई भी ऑप्शन नहीं है। यहाँ पे आपको नॉर्मल चाबी मिलेगी जो कि मारुति काफ़ी सालों से चलाता आ रहा है, वही चाबी आपको यहाँ पे मिलने वाली है। बाकी 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन आता है, डीजल ऑप्शन आपको इस गाड़ी के अंदर नहीं मिलने वाला। अब अगर मैं आपको गाड़ी के अंदर लेके चलूँ, मैंने Exterior Exterior आपको पूरा दिखाई दिया। ये साइड में क्लैडिंग आ गई है, यहाँ पे एक माउंटेन वाला एक ये बैजिंग सी ऐड कर दिया इसका मतलब मुझे पता नहीं, अगर आप में से किसी को पता हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं, क्योंकि मुझे नहीं पता ये क्यों डाला गया, क्योंकि पहले ब्रेजा में ये नहीं आता था। ठीक है, अब मैं आपको एक बार अंदर ले चलता हूँ, इसकी लाइट्स ऑफ कर देते हैं, नहीं तो ये फिर अलार्म बजता रहेगा, इसका ये आपको अच्छा लगेगा। इसके दरवाज़ों की अगर मैं बात करूँ तो आप देख सकते हैं आपको चार पावर विंडोज़ मिल जाएंगे, चाइल्ड लॉक मिल जाएगा इसके अंदर, और एडजस्टेबल मिरर्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, बट फोल्डेबल नहीं मिलेंगे, ना आप अंदर से फोल्ड कर सकते हो ना ही ऑटोमेटिकली, तो इसमें है ही नहीं। अब अगर एक बार हम इसको गाड़ी को बंद करते हैं, बाकी यहाँ पे आपको ट्विटर्स का ऑप्शन मिल जाएगा। गाड़ी में कंपनी से कोई भी म्यूजिक सिस्टम लगा हुआ नहीं आता, ये सब कुछ आफ्टर मार्केट लगा हुआ है। अब आप देख लें, यहाँ पर आपको इसका हॉर्न मिल जाएगा, जो भी नॉर्मल मारुति का हॉर्न होता है, बट यहाँ पे चेंज करा रखा है, तो ये हॉर्न तो बाहर का ही है। बाकी एसी अगर मैं देख लूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको सारा मैनुअल कंट्रोल मिलता है, यहाँ पे कुछ भी ऑटोमेटिक नहीं मिलता, ना ही वी एक्स आई में भी आपको नहीं मिलेगा। बाकी वैल्यू फॉर मनी मेरे को इतनी नहीं लगती। अब पहले वाली ब्रेजा में काफ़ी सारे Features आ जाते थे, बेस मॉडल से ही ये इंफोटेनमेंट वगैरह सारा हटा दिया। एसी का खर्चा अगर आप बाहर से करना जाओ तो बीस पच्चीस हज़ार का पड़ जाता है, अगर आप अच्छा सिस्टम लगवाते हो तो। बाकी चीज़ें आपको सारी कपलर्स वगैरह सारे अंदर आपको वायरिंग मिलेगी, आप अंदर से सारा कुछ सिस्टम करवा सकते हो बिना कुछ वायरिंग डाल, वायरिंग सारी छोड़ रखी है कंपनी ने, आप सब कुछ इसके अंदर करवा सकते हो। एसी वेंट्स आपको मिल जाते हैं, यहाँ क्रोम की फिनिशिंग आपको मिल जाती है, जो कि अच्छी लग रही है, प्रीमियम लग रही है देखने में। पूरा ऑल ब्लैक Interior आपको मिल जाता है, कंपनी से कुछ ऐसे सीट कवर्स आते हैं, अभी इसमें कुछ भी नहीं लगा हुआ। पीछे जो है एड्रेस आपको नहीं मिलता है। बाकी आपके पास यहाँ ऑप्शन आप देख सकते हैं, यहाँ छेद है, आप चाहो तो इसके अंदर हेडरेस्ट लगवा सकते हो कंपनी से। थोड़ा तामझाम है बट थोड़ी टॉप मॉडल वाली फील लेनी है तो आप कर सकते हो। बाकी अगर मैं आपको अंडर थाई सपोर्ट बताऊं ड्राइवर का, तो फुल अंडर थाई सपोर्ट है। आप देखो मेरे नीज तक ये सीट आ रही है, मैंने अपने हिसाब से सीट अभी पीछे कर रखी है, तो स्पेस तो पूरा पूरा है गाड़ी के अंदर। बाकी स्टेयरिंग माउंटेड कंट्रोल आप देख लो, यहाँ कहीं नहीं मिलता, आफ्टर मार्केट जाकर आप लोग ये लगवा सकते हो। ग्लव बॉक्स में अगर हम आते हैं तो आपको यहाँ कूल्ड ग्लव बॉक्स मिलता है, बहुत ज़्यादा बड़ा ग्लव बॉक्स है नहीं, छोटा सा ही है, तो ये आपको कुछ ग्लव बॉक्स मिल जाता है। यहाँ पर आपको अम्ब्रेला और बॉटल रखने की जगह मिल जाती है, as well as driver side पे भी मिल जाती है। पीछे अगर मैं जाऊँ तो पीछे भी आपको यहाँ पर पावर बटन्स मिल जाते हैं शीशे अप डाउन करने के लिए, और यहाँ भी आपको मिल जाता है पावर बटन्स। पीछे पार्सल ट्रेन आती है कंपनी से, आप एक्सेसरीज का पार्ट में ले सकते हो। यहाँ हैंड रेस्ट आता है, आफ्टर मार्केट आप लगवा सकते हो, बट कंपनी से कुछ मिलता है। एक अच्छी चीज़ जो कि ऐड हुई है बेस मॉडल ब्रेजा में, वो है इसका एसी। रियर वालों के लिए एसी ज़रूर दे दिया गया है, जिसकी वजह से कूलिंग बहुत ज़्यादा एनहेंस हो गई है गाड़ी की। अब जो अच्छी चीज़ मेरे को लगती है, जिसने इसका Mileage बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर दिया पेट्रोल वालों का, वो, वो है स्मार्ट हाइब्रिड ऑप्शन। ठीक है, मैं एक बार जाता हूँ इसके क्लस्टर पे, ऐसा कुछ इसका क्लस्टर दिखता है। यहाँ पे आपको एवरेज दिख रही है दस की, अभी कुछ भी इसकी सर्विस हो नहीं रखी तो इसलिए आपको दस की एवरेज ये दिखा रहा है। फिफ्टी थ्री किलोमीटर्स की रेंज है। और आप देखो अगर कोई भी दरवाज़ा वगैरह खोलता है आगे पीछे से तो आपको एग्जैक्टली एमआईडी में नहीं दिखाएगा कौन सा दरवाज़ा खुला हुआ है बट कोई डोर ओपन है ऐसा ज़रूर दिखा देगा। आप देख सकते हो डोर ओपन हो या बूट ओपन हो, वो आपको यहाँ पे दिखा देंगे। 220 तक की इसमें स्पीड आती है but I will not recommend कि आप कभी भी इसको टेस्ट करने की कोशिश करो, क्योंकि गाड़ी बहुत ज़्यादा कैपेबल है और बहुत ही ज़्यादा स्टेबल भी है। इतने ज़्यादा हाइट होने के बावजूद बॉडी रोल वगैरह मुझे इसके अंदर लगता नहीं है, ठीक है? बट फिर भी रिकमेंडेड नहीं है। अगर बहुत अच्छी रोड है तो हंड्रेड के आसपास, इससे ज़्यादा नहीं। बाकी दिल्ली में तो इतने स्पीड कैमराज हैं, साठ से ऊपर मत ही चलाओ तो ज़्यादा अच्छा है, वो आपके चलान आपकी जेब को नहीं तो अफेक्ट करेगी। बाकी यहाँ आप देख सकते हो एमआईडी पे यहाँ पे व्हील बना हुआ है और यहाँ पे इंजन का लाइट, इंजन की यहाँ पे लाइट आती है, आपको दिख रही होगी रेड कलर की, और यहाँ बैटरी। तो हाइब्रिड का यही मतलब है कि जब आप धीरे स्पीड पे चलाते हो, मतलब फोर्टी सिक्सटी के आसपास चलाते हो, तो बैटरी और इंजन दोनों आपको पावर करेगी। बहुत ज़्यादा पावर चाहिए तो बैटरी इंजन दोनों आपको पावर देगी, और बहुत धीरे चला रहे हो तो बैटरी से गाड़ी चलने लग जाती है, या फिर कभी रेड लाइट पे खड़े हो तो बैटरी इसको पावर देती है व्हील्स को, और बैटरी को चार्ज करने के लिए व्हील्स ही काम आते हैं। व्हील्स जैसे जैसे घूमते हैं वैसे वैसे बैटरी चार्ज होते रहती है। बाकी काफ़ी इन्फॉर्मेटिव डिस्प्ले है इसके अंदर, एवरेज देख लो, रेंज देख लो, उसके बाद ये है रियल टाइम Mileage, आपको जब गाड़ी चल रही होगी तब दिखाएंगे। बाकी लेफ्ट साइड पे आपको फ्यूल इंडिकेट फ्यूल इंडिकेटर मिल जाता है, यहाँ पे आपको इंजन कितना हीट हो रहा है ये पता लग जाता है, और इतना ही है। बाकी टाइम वगैरह इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। आरपीएम आप देख सकते हो आठ हज़ार तक आपको मिलता है। आठ हज़ार तक में भी कोई भी इसके अंदर आवाज़ नहीं है। मैं एक बार आपको गाड़ी स्टार्ट करके दिखाता हूँ। तो गाड़ी इस टाइम पे स्टार्ट है, आप देख लो, कुछ भी बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है। मैं अगर रेव करूँ तो चार हज़ार तक भी कोई आवाज़ नहीं है, ठीक है। तो आप समझ सकते हो कि कितना ज़्यादा साइलेंट इंजन है, और मारुति इसी के लिए फेमस है, साइलेंट इंजन, बहुत ज़्यादा साइलेंट इंजन इसका आता है। अगर मैं एक बार आपको हेडरूम दिखाऊं तो हेडरूम भी बहुत अच्छा खासा मिल जाता है। अच्छे खासे बम्प्स पे भी आपको जो आपका सर है वो नहीं लगेगा। बाकी अगर रेयर मिरर की बात करें, रेयर मिरर की, तो आपको ये मैनुअली एडजस्ट करना पड़ेगा। यहाँ मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे आपको वैनिटी मिरर नहीं मिलता है, यहाँ पे टिकट होल्डर मिल जाता है आपको, और पैसेंजर साइड पे भी आपको वैनिटी मिरर नहीं मिलता। यहाँ एक्चुअली एक वैनिटी मिरर तो देना चाहिए था मेरे हिसाब से। बाकी यहाँ पे सनग्लास होल्डर की कोई भी स्पेस नहीं छोड़ी गई है, फिर भी अगर आप आफ्टर मार्केट जाना चाहो तो लगवा सकते हो। बीच में आपको रीडिंग लैंप्स मिल जाते हैं जो कि हेलोजन है, एलईडी नहीं लगा रखे। मेरे को नहीं समझ में आता कि अभी भी कंपनी एलईडी लाइट्स क्यों नहीं दे रही है। एलईडी लाइट्स में बहुत ज़्यादा बचत होती है बैटरी की, बट फिर भी अब भी नहीं दे रही, मेरे को समझ नहीं आता क्या है ये। बाकी ये सारी चीज़ें आफ्टर मार्केट एक्सेसरीज का पार्ट है, ये सब आपको कंपनी से कुछ भी नहीं मिलता है। और ये आप देख सकते हो देसी जुगाड़ सीट बेल्ट का, ये ना ही करो तो अच्छा है, ये बहुत बिल्कुल बेकार है। Always wear seat belt whenever you drive a car and always wear helmet whenever you drive a motor bike, ठीक है। बाकी इसका क्लस्टर जो है बहुत ही सुंदर है देखने में। मुझे पर्सनली डिजिटल से ज़्यादा अच्छा ये मैं ये वाला ही लगता है, मेरे को ये ठीक लगता है। सुई वाला सिस्टम ना रियल टाइम बताता है, मुझे डिजिटल वाला रियल टाइम लगता ही नहीं है। अब एक बार हम इसका आपको मैं इसका बूट दिखा देता हूँ, बूट बूट में कितनी जगह है।
तो बूट यहाँ से देख के आपको नहीं पता लगेगा कि कितनी ज़्यादा डिग्गी में जगह है, क्योंकि इसमें बेस ट्यूब काफ़ी बड़ी टिकवा रखी है। बाकी डेप्थ अगर मैं आपको दिखा दूँ तो इसमें मेरा पूरा हाथ चला गया, तो अच्छी खासी डेप्थ है इसकी। और आप आराम से आप तीन चार बड़े बड़े सूटकेस इसके अंदर रख के लेके जा सकते हो, और चार लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल भी है ये गाड़ी। मैं अगर पीछे आ जाऊँ गाड़ी के तो आप देख लो, मैं एकदम अपने हिसाब से मोर देन इनफ इंक्लाइन कर रखी है ये सीट। उसके बाद भी देखो मेरे घुटने नहीं लग रहे, इसमें स्पेस अच्छा खासा है। और रियर वालों के लिए भी पूरा comfort का ध्यान रखा गया। आप देखो अंडर थाई सपोर्ट कितना अच्छा है। बस एक चीज़ जो इसमें मेरे को गलत लगती है और अच्छी नहीं लगती वो है हेडरेस्ट। यार पीछे वाला बंदा कैसे, मतलब देखो उसका हेडरेस्ट है ही नहीं, पीछे वाला बंदा आराम करने के लिए होता है, ठीक है, और उनके लिए ही हेडरेस्ट नहीं है। आगे वालों को देखो ये हेडरेस्ट निकाल कर बैठे हुए हैं, जिनको जो चीज़ मिलती है उस चीज़ की उस चीज़ पे वो उनको मतलब मज़ा नहीं आता, सेटिस्फैक्शन नहीं है, निकाल कर रख दिए हैं। बाकी ये कभी भी मत निकालो, नहीं तो आपके गर्दन में झटका वटका आ सकता है, कभी भी कोलिजन वगैरह होता है, तो ये इसके लिए दिया गया रहता है। तो ये चीज़ ना ही निकालो, मेरा रिकमेंडेशन तो यही है। बाकी एज सच मुझे गाड़ी में कुछ कमी लगती नहीं है। थोड़ा सा Price हाइक हो गया, वैसे सारी गाड़ियों का Price हाइक हो गया है, मुझे बस थोड़ी सी Price ज़्यादा लगती है as compare to old Brezza. बाकी सब गाड़ी में बहुत अच्छा है। इसकी जो रोड प्रेजेंस है इट इज़ वेरी गुड. आप देख सकते हो आगे से भी कितना बल्कि लुक बना दिया है एकदम। इसके जो एयर कटिंग के लिए ये सारे एजेस बनाए गए हैं, ये टॉप स्पीड में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। और आगे से देखो इट लुक्स लाइक दिस, मतलब इट कैन बी कंसिडर्ड, मतलब बहुत beauty and beast in one package, ठीक है। और उसके बाद मॉडिफिकेशन वगैरह कराते हो, क्लैडिंग वगैरह अगर ये वाइट करवा दे तो बिल्कुल रेंज रोवर से कम नहीं लगती है। बाकी ये मारुति का लोगो बड़ा बड़ा दिखा दिया है। 1.5 लीटर का इंजन मैं आपको दिखा देता हूँ इंजन में कैसा दिखता है। 1.5 लीटर का वही सेम इंजन जो पहले भी ब्रेजा में आता था, मैं आपको दिखा देता हूँ अगर ये खुले तो। हाँ, तो वही सेम इंजन आपको मिल जाएगा। अगर मैं बात करूँ उसकी वेट की, अभी ग्लोबल एन कैप रेटिंग नई वाली ब्रेजा की नहीं आई है, बट इसका जो बोनट है वो काफ़ी हैवी है, मतलब मेरे को अपनी आई ट्वेंटी से भी ज़्यादा हैवी लग रहा है। तो हैवी है, 1.5 लीटर का कुछ ऐसा इंजन आपको दिख जाता है। इंजन में थोड़ा सा गंदा हो रखा है, although it is a new car but still आपको देख लो। इसमें डी एफ वगैरह का काम, काम है नहीं, एड ब्लू वगैरह का, क्योंकि ये डीजल गाड़ी है नहीं। बाकी इसमें कुछ इलीगल चीज़ें लगवा रखी हैं, वो मैं अगली वीडियो में डिस्कस करूँगा। सो, ऐसा कुछ इसका इंजन बे है। एंड मेरे को काफ़ी उम्मीद है इसके ग्लोबल एन कैप रेटिंग से, क्योंकि इसकी build quality अगर मैं देख के बताऊँ, उसके डोज वगैरह मुझे अच्छी लग रही है। बाकी देखो मतलब नहीं दब रही है, देख सकते हो। अंदर की अगर मैं Exterior सॉरी Interior की बात करूँ तो ये जो प्लास्टिक क्वालिटी है वो भी अच्छी है as compare to other Maruti cars. ये आपको सॉफ्ट टच नहीं, नहीं मिलेगा, हार्ड टच ही मिलेगा। ये प्लास्टिक है सारा, कहीं भी लेदराइट का यूज़ नहीं किया गया है। अब देखो अच्छी है क्वालिटी इसकी, ब्रेजा की क्वालिटी दूसरी गाड़ियों से तो अच्छी है। बाकी let's wait for the global NCAP rating. और इतना ही था, होप मैंने सब कुछ बता दिया। कुछ छूट गया तो कमेंट बॉक्स में बता देना। अगर कोई ब्रेजा ऑन कर रहा है तो उसके प्रॉज एंड कॉन्स आप शेयर कर सकते हो। और रिव्यू अगर किसी को कराना हो तो नीचे दी गई ईमेल आईडी पे आप मेरे को कॉन्टैक्ट कर सकते हो। बाकी that's all for today's video. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।